जूनियर एनटीआर की फिल्म देवरा ने पहले दिन बॉक्स ऑफिस पर बड़ा धमाका किया है। पहले दिन का कलेक्शन 140 करोड़ रुपए तक पहुँचने का अंदाजा है और फिल्म को लेकर फैंस खूब एक्साइटेड हैं। हालाँकि रिव्यूज थोड़े मिक्स थे, लेकिन इससे कमाई पर ज्यादा असर नहीं पड़ा। जबरदस्त ऑक्यूपेंसी। तेलुगु वर्जन की मॉर्निंग शो की ऑक्यूपेंसी 80 प्रतिशत रही। दिन में थोड़ी कम होकर 70 प्रतिशत हुई, लेकिन इवनिंग शो से उम्मीद है कि ये कलेक्शन और भी बढ़ेगा। अगर ये ट्रेंड सही रहा तो पहले दिन का कलेक्शन 140 करोड़ के आसपास होगा और ये फिल्म अब तक की सबसे बड़ी ओपनिंग में गिनी जाएगी। अमेरिका में भी मचा दिया धमाल। देवरा ने सिर्फ इंडिया में ही नहीं, बल्कि नॉर्थ अमेरिका में भी शानदार कमाई की है। वहां के प्रीमियर शो से फिल्म ने दो डॉलर और अस्सी सेंट मिलियन लगभग तेईस करोड़ कमाए। कितनी रही देवरा की फर्स्ट डे कलेक्शन? भारत में देवरा का पहला दिन भी शानदार रहा। इंडिया नेट कलेक्शन बावन दशमलव चार करोड़ रुपए रहा। हिंदी बेल्ट में भी इसने अच्छा परफॉर्म किया। मॉर्निंग में हिंदी ऑक्यूपेंसी नौ दशमलव छह तीन प्रतिशत थी, दोपहर में चौदह दशमलव आठ पाँच प्रतिशत और इवनिंग में सत्रह दशमलव दो शून्य प्रतिशत। उम्मीद है कि आने वाले दिनों में फिल्म और भी अच्छी कमाई करेगी। कल्कि अट्ठाईस सौ अट्ठानवे ईस्वी से अब भी पीछे। हालाँकि देवरा का कलेक्शन काफी शानदार रहा, लेकिन ये अभी भी प्रभास की फिल्म कल्कि अट्ठाईस सौ अट्ठानवे ईस्वी के ओपनिंग डे कलेक्शन से पीछे है। कल्कि ने पहले दिन एक सौ इक्यानवे दशमलव पाँच करोड़ रुपए की कमाई की थी, जो कि देवरा से काफी ज्यादा है। देवरा और बाकी फिल्मों से मुकाबला। फिल्म स्त्री दो भी हिंदी बेल्ट में अच्छा परफॉर्म कर रही है, लेकिन अब देखना होगा कि देवरा आने वाले दिनों में किस तरह से ट्रेंड करती है। फैंस को इस फिल्म के दूसरे पार्ट का भी बेसब्री से इंतजार है।